इस्कूल सिख्षय विभाग और जनजाती विभाग के अंतरगर जो सिख्षकों की भरतियां हो रही हैं उसमें विवाद हो गया है दरसल वर्ग तीन की जो भरती हो रही है उसमें मांगिया है कि 51,000 पदों पर भरती की जाए अभी अधिकतर जो पद हैं वो बैकलॉग के हैं लेकिन उन्हें इनी जानकारी नहीं दी गई है जबकि वर्ग एक और दो के भी विद्यारती वो भी पद बढ़ाने की मांग कर रहे हैं को चूच किया है जहां पर जिला बाइज आरक्षन लगा इसमें और अल्राजपूर जहावगा ऐसे जिले हैं जहां पर यस्टी को 87-85% मिला है जिसमें से एक वर्ग को फायदा हो रहा है और बाकी अधर जिले हैं जैसे डिपी आई ने 20 जिलो का निकाला है और अभी 32 जिले बच्चे हुए हैं उन जिलो का पोस्टी ने निकाला है वहां से हमें OBC को और EWS को और जनरल को पोस्टी मिलेंगी आप लोग क्या चाते हैं अभी क्या चाते हैं सर हम यह चाते हैं बस हमारे पदों में व्रद्धी की जाए क्यावन हजार पोस्ट चाते हैं हम लोग और उसमें भी यह चाते हैं कि बैकलॉक शामिल ना किये जाए जैसे इन लोगों ने यह बोला था 18,527 पे भरती की जा रही है लेकिन इसमें इसने बैकलॉग शामिल कर दिया जबकि एक नियम में की बैकलॉग का जो पद रहता है वो उसके पद इसमें शामिल नहीं होते है फ्रेश पद फ्रेश पद होते है तो इनने इसमें ही शामिल कर अब लोग लोग सिक्षर संच्राले पहुचें आयुत से मुलकात हुई बातचीत हुई जी सर हमने दिया उनको उनका कहना है कि रोस्टर सही है मतलब रोस्टर में कोई गलती नहीं है लेकिन हम लिखित में बता रहें ना आप बदलाओ नहीं होता तो फिर क्या करेंगे शर इनको मतलब 30 दिन का टाइम दिवी हुए है 30 दिन के अंदर करना ही होता तो बहुत बड़ा बिशाल अंदोलन होगा यह वर्गतीन के चात्र है जिनकी 8500